नमस्कार इस कड़ी में आपका स्वागत है अब हम बनाने जा रहे हैं गाजर और चुकंदर का जूस तो आप लोग कैसे हैं पहले भी आप देख चुके होंगे बहुत सारे जूस हमने बनाये हैं और आज बनाने जा रहे हैं गाजर और चुकंदर ये भी शद्दियों में बहुत मिलता है गाजर सस्ता भी मिलता है और हमारी आखों के नेत्र जोती बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा है तो आए देखते हैं इसमें भी आपको पहले जैसे गाजर है या चुकंदर हम डालेंगे और सीधा उसका जूस निकल के बाहर आ जाएगा तो इसमें हमें जितना ग्लास बनाना है उस इसाब से आप बना सकते हैं दो तिन गाजर में अच्छे से एक गिलास जूस बन जाता है और गाजर चुकंदर चुकंदर उसमें हम थोड़ा सही मिलाते हैं तो जैसे आदा किलो गाजर है तो 200 ग्रम चुकंदर मिलाएंगे उसको भी अच्छे से दोना है और यह तो बाहर से आता है हमारे यहां भी हम बाहर से लाते हैं तो उसको तीन पानी में दोते हैं नमक पानी में साधा पानी में और और एक साधा पान और यह गाजर में गाठे और ऐसे रेसे निकलते हैं, तो उसको आपको स्क्रॉब करना है, जब आप धोएंगे तो अच्छे से स्क्रॉब करके उसको धोलीजिए, क्योंकि उसमें बैक्टेरिया वगेरे छीपा रहता है, और आज कल बहुत सारे रोग होते हैं, तो वो सब हमे अब हम बनाते हैं, तो सीधा गाजर डालेंगे, मिक्सर रोन करेंगे, थोड़ा प्छा टुकडा हम चुकंदर का डाल देते हैं, अब आप चमत से इसको अच्छे से हिला लीजिए, तो यह हमारा गाजर चुकंदर का ज्यूस तैयार है, इसको हम ग्लास में डालते हैं, यह देखिए गाजर और चुकंदर का ज्यूस, एक दम लाल कलर है, और हमारे खून का कलर भी लाल है, तो इसमें तो हम कुछ भी नहीं मिलाते हैं, प्राकरतिक है, तो ना चीनी मिलाते हैं, ना नमक मिलाते हैं, वैसे स्वाद के लिए कोई भी मिला सकता है, लेकिन हम उसको नेचरल लवे में देते हैं, प्राकतिक जैसे हैं, उसका टेस्ट सही है और हमारे शरीर के लिए भी वो सही है, इसमें प्रोटीन होता है, फॉस्फरस होता है, विटामीन A, B, C होता है, केरोटीन तत्व होता है, जो नेतर जोती बढ़ाने में बहुत ही मदद करता है, और साथ में हमने चुकंदर भी डाल है, जो रक्त को शुद्द करता है, हीमोगलोबिन बढ़ाता है, हमारी तवचा को भी बहुत सुंदर चमकीला बनाता है, तो यह गाजर का जूस है, उसको हम टेस्ट करेंगे, बहुत ही बढ़िया है, यह प्राक्रतिक जैसा है वैसे में बहुत अच्छा लगता है, तो इस हम गाजर चुकंदर का जूस बनाना भी देख लिया, उसकी जानकरे प्राप्तकी, तो अब अगली कडी में देखेंगे हम दूसरे जूस, तब तक के लिए सबको नमस्कार.